Welcome to Resource Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले हैं PT 365 जो कि हमारे यहाँ पे इन्वायरमेंट की चल रही है। तो हम लोग ने एयर पॉल्यूशन, वाटर पॉल्यूशन दोनों कंप्लीट कर लिया। आज स्टार्ट करेंगे Plastic Pollution के साथ। तो सबसे पहले देखने वाले हैं इंडिया प्लास्टिक पैक्ट। तो हम लोग यहाँ पे देखेंगे कि हम लोग यहाँ पे फर्स्ट एशियन कंट्री बन चुके हैं जिनके द्वारा प्लास्टिक पैक्ट यहाँ पे डेवलप किया गया है for building circular system for plastic. It means कि जैसे कि आप देखोगे कि वाटर साइकिल की मैं बात की थी कि वाटर साइकिल जिस तरीके से पानी को हम लोग इस्तेमाल करते हैं, फिर वो गंदा होता है, फिर रिसाइकिल करके उसे फिर से उस तरीके का बनाया जाता है कि हम लोग उसको फिर से रीयूज़ कर सकें। तो सेम थिंग यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं, एक सर्कुलर सिस्टम होना चाहिए प्लास्टिक का। It means कि जिस तरीके से प्लास्टिक इंडस्ट्री से निकलकर मार्केट तक आ रहा है, लोगों, लोग उसको यूज़ कर रहे हैं, तो यूज़ करने के बाद वो डंप हो जा रहा है और डंप हो जा रहा है यहाँ वहाँ, जिसके कारण Plastic Pollution हो रहे हैं। तो ये डंप नहीं होने के बजाय क्यों ना ऐसा हो कि जहाँ से प्लास्टिक निकल रहे हैं वहीं प्लास्टिक वापस चले जाए। It means कि इंडस्ट्री से जो मैन्युफैक्चर होकर प्लास्टिक बाहर आ रहे हैं, मार्केट तक पहुँच रहे हैं, लोगों तक पहुँच रहे हैं, तो फिर लोगों से वो इंडस्ट्री में क्यों नहीं पहुँच सकते। तो ये एक, एक सर्कुलर सिस्टम है जो कि यहाँ पे प्लास्टिक के लिए बनाने की बात की जा रही है। तो बीच में यहाँ पे कोई भी सिस्टम होगा ही नहीं जिससे कि आप देखो कि प्लास्टिक को, अ, लैंड सरफेस में फेंका जाए या फिर ओशन में डंप किया जाए। तो आप देखते हो कि बहुत सारे ओशन में प्लास्टिक के कारण जो है वो, अ, कचरे बन चुके हैं, कचरे का ढेर बन चुका है। और इसलिए यहाँ पे ये, अ, आपका जो है, आप समझो कि इंडिया यहाँ पे ये पैक्ट लेकर आई है। अब चलिए हम लोग जो है इस तरीके का रूल्स लेकर आए हैं तो इसको समझते कि ये है क्या इंडिया प्लास्टिक पैक्ट। तो ये आप लोग देखो कि लॉन्च किया गया है W W F, World Wide Fund, और यहाँ पे C I I, Confederation of Indian Industry. ये जो इनिशिएटिव है ये सारे स्टेक होल्डर्स को जितने भी यहाँ पे वैल्यू चेन में है उन सबको एक साथ लाएँगे। एक टाइम बाउंड यहाँ पे टारगेट, अ, बेस्ड जो कमिटमेंट है उसको सेट किया जाएगा कि करेंट जो लीनियर प्लास्टिक सिस्टम है, और जो लीनियर कहने का मतलब है कि यहाँ पे इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चर होता है, उसके बाद मार्केट में आता है, उसके बाद ह्यूमन बीइंग के पास आते हैं, हमारे जैसे इंसान के पास आता है और फिर ख़त्म हो जाता है। ये लीनियर नहीं हो के अब इसको सर्कुलर बनाना है, तो इसलिए यहाँ पे इस तरीके का पैक्ट हम लोग लेकर आए। विजन, टारगेट और एम्बिशन अगर हम लोग देखें यहाँ पे प्लास्टिक पैक्ट का, तो वो सर्कुलर इकॉनमी के साथ जुड़ा हुआ है। सर्कुलर इकॉनमी जिसमें कि आप, अ, वही सारी चीज़ें देख रहे हो कि हमारे इकॉनमी भी आज के डेट में लीनियर इकॉनमी है, लेकिन इसको सर्कुलर बनाने की ज़रूरत है, तो इसी के प्रिंसिपल के साथ इसको जोड़ा गया है। प्लास्टिक पैक्ट मॉडल की बात करें तो आज की डेट में ये बहुत सारे कंट्रीज़ में इसको इम्प्लीमेंट किया जा रहा है, जैसे यूके, साउथ अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया। और फर्स्ट जो प्लास्टिक पैक्ट लॉन्च किया गया था वो यूके में 2018 में लॉन्च की गई थी। तो इसी को देखते हुए हमने भी यहाँ पे एशिया कंट्री में, एशियन कंट्री जितनी भी है उसमें से हम लोग यहाँ पे फर्स्ट कंट्री बन चुके हैं। इस पैक्ट को सपोर्ट किया गया है यूके रिसर्च इनोवेशन के द्वारा, और जो यहाँ पे रैप है यानी कि world wide responsible accredited production है, जिसमें कि न्यू टेक्नोलॉजी को प्रोवाइड किया जा रहा है और साथ ही साथ यहाँ पे ब्रिटिश हाई कमीशन के द्वारा इसको इंडोर्स भी किया जाएगा। सो ये बातें रही पूरी। अब यहाँ पे देखते हैं कि प्लास्टिक पैक्ट टारगेट क्या रखा गया है जिसे हम लोग यहाँ पे 2030 तक अचीव करना है। फर्स्ट है कि सबसे पहले लिस्ट ऑफ अननेसेसरी यहाँ पे जो आइटम्स है और प्रॉब्लमेटिक जो प्लास्टिक है पैकेजिंग, उसको यहाँ पे डिफाइन करना है कि कौन-कौन सी ऐसी यहाँ पे प्लास्टिक पैकेजिंग है जिसको कि हम लोग यहाँ पे प्रॉब्लम क्रिएट कर रही है और उसको हम लोग यहाँ पे रिप्लेस कर सकते हैं। अननेसेसरी उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है।
उन सारे आइटम्स की भी लिस्ट बनानी है जो कि अननेसेसरी है। आज की डेट में आप देखते हो कि कैसे पहले जो है अगर आप केक खरीदते थे तो प्लास्टिक की नाइफ़ देते थे, लेकिन अब क्या है कि एक डिस्पोजेबल आप देखो वुडन की नाइफ़ होती है जो कि आराम से जो है वो आप लैंड में, लैंड सरफेस में फेंको तो वो डिकम्पोज हो जाएगा। उसी तरीके से आप बहुत जगह देख सकते हो कि प्लास्टिक की चीज़ें अब यहाँ पे रिप्लेस हो रही है, डिस्पोजेबल यहाँ पे लाया जा रहा है। कुल्हड़ की चाय फिर से वापस से आ रही है, पहले प्लास्टिक की ग्लास वगैरह, डिस्पोजेबल ग्लास वगैरह ये सारी चीज़ें यूज़ की जाती थी। तो धीरे धीरे क्या हो रहा है ना कि उन सारी चीज़ों को हटाने की कोशिश की जा रही है जो कि अननेसेसरी है और जिसका कोई ऑल्टरनेटिव हो सकता है। सेकेंड कि हंड्रेड परसेंट यहाँ पे प्लास्टिक पैकेजिंग जो है वो रीयूजेबल और रिसाइकिल होना चाहिए। साथ ही यहाँ पे अगर हम लोग देखें थर्ड कहा जा रहा है कि 50 परसेंट जो प्लास्टिक पैकेजिंग है वो इफेक्टिवली रिसाइकल्ड होना चाहिए और 25 परसेंट जो एवरेज रिसाइकल्ड कंटेंट है वो पूरे प्लास्टिक पैकेजेस का वो हर जगह होना चाहिए। तो ये चीज़ें आप लोग देख सकते हो। तो ये बात की जा की जा रही है प्लास्टिक पैकेजिंग यहाँ पे प्लास्टिक पैक्ट के बारे में। अब सेकंड यहाँ पे आप देखो रूल्स भी लाया गया है 2021 का प्लास्टिक यहाँ पे वेस्ट मैनेजमेंट अमेंडमेंट रूल्स है। तो recently ministry of environment forest and climate change है जिनके द्वारा ये नोटिफाई किया गया है plastic waste management amendment rules 2021, जिसमें कि रोका गया है आइडेंटिफाइड जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है ना इस पर रोक लगाया गया है। सिंगल यूज़ कहने का मतलब है कि कुछ प्लास्टिक के आइटम्स ऐसे होते हैं कि एक बार यूज़ किया फेंक दिया। अब केक के साथ जो प्लास्टिक नाइफ मिलती थी वो आप केक कट किए उसके बाद फेंक दिए, अब उससे क्या आप कुछ और काट सकते हो, आप सब्जी वगैरह काट सकते हो? तो नहीं काट सकते। तो इसलिए वो नाइफ जो है क्या है कि वो आप देखो कि सिंगल यूज़ प्लास्टिक है। स्ट्रॉ वगैरह आप यूज़ करते हो उसको फेंक देते हो, वो वापस से फिर से यूज़ में नहीं आता है। तो इस तरीके का जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक आइटम्स है ना उसको यहाँ पे यूज़ करने से रोका जा रहा है, क्योंकि सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम यही क्रिएट किया, इसी के द्वारा क्रिएट किया जा रहा है। अब इंडिया में जो यहाँ पे डिफाइन किया गया है कि किसको हम लोग सिंगल यूज़ प्लास्टिक कहेंगे, तो एक वैसी प्लास्टिक कमोडिटी जो कि आप देखो कि सेम पर्पज़ के लिए यहाँ पे आपका एक ही बार यूज़ हो रहा है, यानी कि आप जितनी बार आप जाओगे डाब पानी पीने भी जाओगे या फिर कोई भी आप मतलब पीने भी जाओगे, ड्रिंक वगैरह भी पीते हो, तो हर बार आपको न्यू स्ट्रॉ मिलता है। एक ही स्ट्रॉ को तो आप नहीं रखे रहते हो कि नेक्स्ट डे भी आप उसी स्ट्रॉ से पियोगे। तो इसलिए ऐसी कमोडिटी होती है जिसका कि आप देखोगे कि सेम पर्पज़ के लिए आप बार बार जो है एक ही एक ही बार उसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको हम लोग सिंगल यूज़ प्लास्टिक कहें। और इसमें क्या है कि प्लास्टिक बैग्स वगैरह है जो कि आप देखते हो सब्ज़ी खरीदने जाते हो वो प्लास्टिक बैग मिल गया, कहानी ख़त्म, फिर फेंक दिए। यहाँ पे कॉफ़ी स्टैरर है जो कॉफ़ी को यहाँ पे मिक्स किया जाता है, सोडा और वाटर बॉटल्स, ये सब सारे कुछ ऐसे बॉटल्स हैं जिसको फिर से रीयूज़ नहीं कर सकते। और most food packaging, food packaging आप देखते हो कि प्लास्टिक के आइटम्स में किया जाता है, तो इन सबसे क्या होता है कि बहुत ज़्यादा जो है कचरे यहाँ पे निकल कर आते हैं। असेसमेंट जो किया गया है सिंगल यूज़ प्लास्टिक का, वो यहाँ पे दो पिलर के साथ कंपेयर करके इसको कंडक्ट किया जा रहा है। फर्स्ट है कि यूटिलिटी इंडेक्स, जो कि पर्टिकुलर टाइप का यहाँ पे कि किस पर्टिकुलर टाइप की यहाँ पे सिंगल यूज़ प्लास्टिक है। सेकंड कि उसका इन्वायरमेंटल इंपैक्ट क्या हो रहा है, सिंगल यूज़ प्लास्टिक है लेकिन उसका इन्वायरमेंट के ऊपर क्या इंपैक्ट हो रहा है उस पर यहाँ पे। साथ ही जो प्रोडक्ट है जिसमें कि आपका लो यहाँ पे स्कोर किया जा रहा है यूटिलिटी और हाई ऑन इन्वायरमेंटल इंपैक्ट है, उस तरीके के यहाँ पे प्रोडक्ट को रखा जा रहा है कि जिसकी यूटिलिटी कम है, यानी कि यूज़ बहुत कम हो रहा है लेकिन आप समझो कि उसकी इम्पैक्ट जो है इन्वायरमेंट में बहुत ज़्यादा हो रही है। अब जैसे आप देखते हो कि आप जो भी कोल्ड ड्रिंक वगैरह पीते हो कुछ ड्रिंक्स वगैरह पियोगे तो उसमें आपको स्ट्रॉ मिलेगा। स्ट्रॉ का यूज़ कितना होता है? एक बार यूज़ हुआ और उसको आपने फेंक दिया, उसको फेंक दिया तो आपको पता है कि कोई भी प्लास्टिक जो है वो सौ साल से ज़्यादा जो है वो रहता है, धरती पे रहता है। तो आप समझ सकते हो कि आपकी कितनी जनरेशन चली जाएगी, लेकिन यहाँ पे प्लास्टिक नहीं जाता। वो जो एक बार आपने स्ट्रॉ फेंका है वो कई जन्मों तक रह जाता है। तो इसी से प्रॉब्लम क्रिएट होती है कि इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट बहुत ज़्यादा होता है और उसकी यूटिलिटी बहुत कम है। साथ ही अगर हम लोग देखें कि प्रोविज़न क्या क्या रखा गया है प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट इस रूल्स के तहत, तो इस रूल्स में सबसे पहले कहा गया है कि जो आज के डेट में existing plastic waste management rules 2016 था उसको यहाँ पर रिप्लेस किया गया है, ठीक है। तो अब न्यू 2018 का लाया गया है। इसमें सबसे पहली बात कही जा रही है कि यहाँ पे रोका गया है जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है ना, उसके मैन्युफैक्चर को, इंपोर्ट को, स्टॉक करना भी यहाँ पे मना किया गया है। साथ ही इसको डिस्ट्रीब्यूट भी नहीं करना है, इसको बेचना भी नहीं है और ना ही इसका इस्तेमाल करना है। तो हर एक जगह पर यहाँ पे सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन किया गया है। और इसमें क्या है, पॉलीस्टीरीन है, एक्सपेंडेड यहाँ पे पॉलीस्टीरीन है, कुछ कमोडिटीज़ है जो कि फर्स्ट ऑफ जुलाई 2022 से ये इफेक्ट में आया है। बैन जो है ना, ये आपका कमोडिटीज़ के ऊपर नहीं है, यानी कि कंपोस्टेबल जो प्लास्टिक से बने हुए हैं ना, उस कमोडिटी के ऊपर यहाँ पे बैन नहीं है। जैसे कि आप देखते हो कि बहुत सारी ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं, कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स भी आप लोग देखते हो जो कि प्लास्टिक उसमें यूज़ होता है एज एन इंग्रेडिएंट्स, तो उस तरीके से वो सारे प्रोडक्ट को बैन नहीं किया गया। लेकिन सिंगल यूज़ प्लास्टिक जो पूरे प्रॉपर प्लास्टिक का ही है और उसको हम लोग सिर्फ वन यूज़ के लिए यूज़ कर रहे हैं, तो वैसे प्रोडक्ट को, वैसे प्लास्टिक्स को जो है उसकी मैन्युफैक्चर, सेल, यूज़, ये सारी चीज़ों पर बैन लगा हुआ है। अब यहाँ पे प्लास्टिक कैरी बैग जो है इसकी थिकनेस को बढ़ाया गया है। पहले 50 माइक्रॉन था, अब यहाँ पे 70 माइक्रॉन है, जो कि थर्टी सितंबर 2021 से ये इफेक्ट में आ चुका है। एक यहाँ पे आप देखो यूपीएससी प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछा गया था कि what is extended producer responsibility, this is very important concept, समझने का कोशिश कीजिए। ऐसा कहा जा रहा है ना कि मान लीजिए कि एक एक इंडस्ट्री है, ये इंडस्ट्री जो है यहाँ पे प्लास्टिक प्रोडक्शन करती है, प्लास्टिक मैन्युफैक्चर करती है, इनके द्वारा प्लास्टिक बनाया गया। अब ये जो है यहाँ पे रिस्पॉन्सिबल है कि प्लास्टिक आप बना के दे रहे हो मार्केट में तो लोग इसको इस्तेमाल कर रहे हैं। अगर आप बना के ही नहीं दोगे, ऐसी इंडस्ट्री को बंद कर दिया जाएगा तो ऑब्वियसली कि लोग यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करेंगे, करेक्ट। बट ये इंडस्ट्री यहाँ पे बना रही है तो रिस्पॉन्सिबल कौन है? अल्टीमेट रिस्पॉन्सिबल यहाँ पे वो इंडस्ट्री है जो कि प्लास्टिक को मैन्युफैक्चर कर रही है। तो क्यों ना इनकी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी ये है कि आप अगर यहाँ पे मार्केट तक पहुँचा रहे हैं प्लास्टिक तो वापस से फिर आपके पास आना चाहिए जिससे कि आप इसको रिसाइकिल कर सके। आज के डेट में जो इतना Plastic Pollution हम लोग बोल रहे हैं तो ये किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है? हर ह्यूमन बीइंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी तो है ही, लेकिन सबसे पहले इंडस्ट्री की रिस्पॉन्सिबिलिटी है जहाँ से ये मैन्युफैक्चर होकर आ रहा है। तो कहा जा रहा है कि एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि जो प्रोड्यूस कर रहे हैं उस आइटम को, उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। यहाँ पे एक्सटेंड किया गया है कि आप जब मार्केट में प्लास्टिक पहुँचा रहे हो तो वहाँ से वापस भी आप ही का लेने का यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। साथ ही अगर हम लोग देखें एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी गाइडलाइन जो कि यहाँ पे लीगल फोर्स में आया है कब से, तो यहाँ पे 2021 के रूल्स से। यहाँ पे इसको इंप्लीमेंट करने के लिए कौन-कौन एजेंसी है, तो ऑब्वियस है कि सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड है, साथ ही कुछ स्टेट पॉल्यूशन बॉडीज़ भी हैं जो कि यहाँ पे बैन जो किया जा रहा है उसको मॉनिटर करेंगे, जो यहाँ पे वायलेशन वगैरह है उसको आइडेंटिफाई करेंगे, पेनाल्टीज़ जो इम्पोज किया जा रहा है वो सारी चीज़ें देखा जाएगा, जो कि ऑलरेडी यहाँ पे इन्वायरमेंटल प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के तहत है।
अब टास्क फोर्स देख लेते हैं। स्टेट और यूनियन टेरिटरी है जो कि यहाँ पे स्पेशल टास्क फोर्स बना रहे हैं, जिससे कि जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है इसको एलिमिनेट करने के लिए। और ये कब से इफेक्टिव हो रहा है? तो जो 2016 की रूल्स आई थी तब से। यहाँ पे इन्वायरमेंटल मिनिस्ट्री भी है जिनके द्वारा एक नेशनल लेवल टास्क फोर्स जो है वो भी सेटअप किया गया कि एक अच्छा खासा कोऑर्डिनेटेड जो एफर्ट्स है वो यहाँ पे निकल कर आए। साथ ही स्टेट गवर्नमेंट है, यूनियन गवर्नमेंट है और कंसर्न यहाँ पे सेंट्रल मिनिस्ट्रीज डिपार्टमेंट है जो कि यहाँ पे उनको भी रिक्वेस्ट किया जा रहा है कि कॉम्प्रिहेंसिव एक्शन प्लान वो डेवलप करे for elimination of single use plastic. ठीक है, साथ ही यहाँ पे देखिए एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है। एक्चुअली एक पॉलिसी है जिसमें कि यहाँ पे जो प्रोड्यूसर है उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि अपने जो डिस्पोजल किया है प्रोडक्ट को उसको मैनेज करें। तो ये बातें हैं। ये कॉन्सेप्ट सबसे पहले 2018 की जो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल्स थी उसी के तहत इसको इंट्रोड्यूस किया गया था। फिर ministry of environment forest and climate change है जिनके द्वारा यहाँ पे एक ड्राफ्ट बनाया गया कि किस तरीके से एक्सटेंडेड जो प्रोड्यूसर रिस्पॉन्सिबिलिटी है वेस्ट टायर के लिए उनको रेगुलेट करना है। फाइन। अब यहाँ पे आप देखो नाइन रीज़न है जिसके कारण यहाँ पे सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन किया जा रहा है। सबसे पहले नॉट ईजी टू रिसाइकिल, यानी कि प्लास्टिक जो है, जब हम लोग आप लोग देख रहे हो कि पहले से हम लोग प्लास्टिक रिसाइकिल की भी बात कर रहे हैं, यहाँ पे प्लास्टिक रिसाइकिल नहीं है, यहाँ पे एक सर्कुलर सिस्टम की हम लोग बात कर रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि वाटर रिसाइकिल की हमने बात की, लेकिन प्लास्टिक रिसाइकिल नहीं होता, इतना आसान नहीं होता तो है, क्या नहीं होता है, लेकिन इतना आसान नहीं है, काफ़ी यहाँ पे आपके पैसे वगैरह खर्च होंगे, ह्यूज कार्बन फुटप्रिंट है। तो प्लास्टिक के कारण आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे कार्बन इमिशन बहुत हो रहा है। ये फॉसिल फ्यूल से बना होता है जो कि हमारे यहाँ पे आप देख सकते हो कि पॉल्यूटेंट ही है ये। इससे हम अगर ये फॉसिल फ्यूल्स वगैरह का इस्तेमाल होता है तो इससे भी इमिशन होते हैं, इससे कैंसर वगैरह भी हो सकते हैं। और लीचेस टॉक्सिन होती है फूड ड्रिंक्स में, हाई एनर्जी यूजेस है प्रोडक्शन में, साथ ही वाइल्ड लाइफ वगैरह और मैरीन लाइफ जो है बहुत ज़्यादा इनकी जान जा रही है। आज के डेट में आप देख रहे हो कि बहुत सारी वीडियोस भी आपको यूट्यूब में मिल जाएगा कि बहुत सारे काउज है, बफेलोज है, बहुत सारी जैसे मछलियाँ वगैरह है, वेल इवन वेल फिशेस भी है, वेल्स वगैरह की भी जो है यहाँ पे जान जा रही है। जब जान जाकर उनकी जान चली जाती है तब उनकी जब पोस्टमार्टम की जाती है तो पोस्टमार्टम में यहाँ पे देखने को मिला है कि उनके पेट से बहुत किलोज़ ऑफ जो है यहाँ पे आपका प्लास्टिक्स निकला है। तो ये आप समझ सकते हो कि कितनी डेंजरस बात ये है। साथ ही पॉल्यूट्स our ocean, obvious है कि ओशन पूरा पॉल्यूट्स कर रहे हैं। साथ ही यहाँ पे inter in our food chain, आप लोग देखो कि मछली जो आज के डेट में या ओशन में है वो प्लास्टिक्स खा रही है, प्लास्टिक में ट्रैप हो जा रही है, उनसे उनकी जान चली जा रही है। बहुत सारे प्लास्टिक बॉटल्स जो है वो बह बह के ओशन में आ रहे हैं जिनके कारण वो प्लास्टिक खा रही हैं, प्लास्टिक खा रही है। और हम लोग क्या है, हम लोग फिशेस खा रहे हैं, तो फिश खा रहे हैं, वो लोग प्लास्टिक खा रहे हैं, इसकी वजह से आप लोग देख सकते हो कि इनडायरेक्टली हमारे भी फूड चेन में वो इंटर कर रहा है और हम लोग भी कहीं ना कहीं प्लास्टिक को कंज्यूम कर रहे हैं। प्लास्टिक को कंज्यूम करने के कारण ही आज के डेट में आप देख रहे हो कि कैंसर एक ऐसी बीमारी हो रही है जो आपको हर एक दूसरे तीसरे घर में देखने को मिलेगा। तो ये भी एक आम हो चुका है, पहले हम लोग बहुत रेयर केस सुनते थे और आज के डेट में आप देख सकते हो कि कैंसर की बीमारी भी जो है बहुत ज़्यादा ये स्प्रेड हो रहा है। स्प्रेड कहने तो सही नहीं होगा, बहुत ज़्यादा ही आपको देखने को मिल रहा है कि लोग इसके पेशेंट इसके मिल रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्यों हो रही है, ये सारा रीज़न आप समझ सकते हो कि एक जो प्लास्टिक आप फेंक देते हो आराम से, उससे कितना ज़्यादा नुकसान हो रहा है। तो ये चीज़ें ध्यान रखनी है कि रीज़न भी क्या है सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन करने का। So this is very important. Next आते हैं कि अदर इनिशिएटिव जो कि न्यूज़ में रहा है कि कैसे प्लास्टिक वेस्ट को टैकल करना है। सबसे पहले यूनाइटेड नेशन की है प्लास्टिक कलेक्टिव। तो ये एक वॉलेंट्री इनिशिएटिव है जो कि यूनाइटेड नेशन की जो इन्वायरमेंट प्रोग्राम है उनके साथ यहाँ पे इंडिया है और कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री है, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया है, जिनके द्वारा आप देख सकते हो कि इसको लॉन्च किया गया है। ग्लो लीटर अगर पार्टनरशिप प्रोजेक्ट देखें तो एक्चुअली इसको लॉन्च किया गया है यहाँ पे I am ओ जो इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशंस के, जो कि डेवलपिंग कंट्रीज़ को यहाँ पे असिस्ट करेंगे कि कैसे यहाँ पे प्रिवेंट करें और रिड्यूस करें जो मरीन प्लास्टिक लीटर्स है। यानी कि आप देखते हो कि यहाँ पे पूरी तरीके से ओशन में प्लास्टिक जो है वो यहाँ पे फैली हुई है, तो उसको रिड्यूस करने का यहाँ पे बात किया जा रहा है। United Nation Development Programme UNDP की प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट रूल से आई थी यहाँ पे, उसको अगर हम लोग देखें तो इसका एम था कि ट्रिपल करना, यानी कि जो यहाँ पे आपका प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट है उसको यहाँ पे ऑलमोस्ट ट्रिपल करना, सही तरीके से यहाँ पे प्लास्टिक वेस्ट जो है उसको मैनेज करना, वो भी हंड्रेड सिटीज़ को कब तक, तो 2024, तो 2024 तक का टारगेट रखा गया कि 100 सिटीज़ में ये जो प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट है उसको ट्रिपल करना है। यूएनडीपी के द्वारा अगर हम लोग देखें तो इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया है और किसके साथ पार्टनरशिप करके, तो Hindustan Coca Cola Beverages Private Limited है, हिंदुस्तान यूनिलीवर यानी एच यू एल है। साथ ही यहाँ पे एग्जिस्टिंग सिस्टम जो है उसको बिल्डअप करके जिससे कि यहाँ पे जो प्लास्टिक वेस्ट का इम्पैक्ट है उसको कम कर सके हम लोग अपने इन्वायरमेंट में। साथ ही यहाँ पे आप देखो कि जो, जो यहाँ पे रखा गया था कि इस कलेक्ट भी करना है जो भी प्लास्टिक है, साथ ही सेग्रीगेट भी करना है। आप जानते हो कि सॉलिड वेस्ट और लिक्विड वेस्ट को अलग करने का भी यहाँ पे अब सिस्टम आ गया है, तो यहाँ पे प्लास्टिक को भी अलग करना है, रिसाइकिल करनी है जितनी भी तरीके के प्लास्टिक है जो कि यहाँ पे हमारे सर्कुलर इकॉनमी का जो फंडा है उस तरफ उस तरफ हम लोग बढ़ सके। साथ ही अगर देखिए अब तक जो है 83,000 metric tons of plastic waste जो है ये कलेक्ट किया गया है। साथ ही ये जो प्रोजेक्ट है ये आपका 5500 सफाई साथी तक ये पहुंच चुका है। साथ ही उत्थान की बात करें तो एक सोशल प्रोटेक्शन प्रोग्राम है जो कि यहाँ पे लॉन्च किया गया था टू हेल्प 9000 सफाई साथी। ठीक है, तो ये सारे पॉइंट्स को आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पे यूरेनेमा अफ्रीकन बॉर्ज। तो ये है क्या, रिसेंटली यहाँ पे यूनिवर्सिटी ऑफ मद्रास और प्रेसिडेंसी कॉलेज जो चेन्नई में है उनके द्वारा यूएबी को यहाँ पे आइसोलेट किया गया है as a potential biodegradation agent for plastic sheet. ये है क्या, ये एक वैरायटी है माइक्रोलेज का। तो माइक्रो एल्गी, माइक्रो एल्गी जो एल्गा जो है उसका एक वैरायटी है जो कि यहाँ पे डिफरेंट काइंड ऑफ जो यहाँ पे पॉलीस्टेरॉइड्स और जो इंजाइम्स टॉक्सिन है जैसे कि साई साइनोटॉक्सिन है, हार्मोन है, इन सबको यहाँ पे प्रोड्यूस करते हैं। यूएबी की बात करें यहाँ पे तो कॉमनली अफ्रीका में पाए जाते हैं, एशिया में और यूरोप में। ठीक है, ज़ीरो वेस्ट सिटीज़ चैलेंज की बात करें तो वेस्ट एड है, जिसमें कि दो विनर्स को यहाँ पे चूज़ किया गया है और ये दोनों गुवाहाटी से है, ठीक है, जिसमें कि इनके द्वारा क्या काम किया गया है कि सर्कुलर इकोनॉमी को यहाँ पे प्रमोट किया गया है और जो प्लास्टिक की यूजेस है उसको कम किया गया है। तो ये सारे टॉपिक इतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं प्रीलिम्स में। प्रीलिम्स में आपसे पूछा जाएगा यूनाइटेड नेशन की प्लास्टिक कलेक्टिव या फिर जितने भी यहाँ पे मैनेजमेंट रूल्स लाई गई है, चाहे वो 2016 का हो, 18 का हो और अभी 2021 का हो, इन सबसे क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाता है, ठीक है, तो इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं, ये है आपका बबल कर्टेन। सो ये आपसे पूछा जा सकता है कि बबल कर्टेन ये किस टॉपिक से रिलेटेड है। तो एक्चुअली ये टेक्नोलॉजी है जो कि फर्स्ट टाइम हमारे देश में यूज़ हुआ है। अब कोई भी चीज़ फर्स्ट टाइम हमारे देश में यूज़ होता है या वर्ल्ड में वो इन्वेंट किया जाता है तो उससे रिलेशन, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा ही जाता है यूपीएससी में, तो इसको भी ध्यान रखना है। यानी कि प्लास्टिक को यहाँ पे स्टॉप करना फ्रॉम एंटरिंग यमुना रिवर। तो आप जानते हो कि हर एक रिवर हो, चाहे गंगा रिवर हो, यमुना रिवर हो, सब यहाँ पे पॉल्यूट हो चुकी चुकी है और सब में आप देख सकते हो कि प्लास्टिक जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पे आपका इंटर कर चुका है। शिप्स हो, फिश हो, ये भी आपका जो है एयर बबल से पास हो जाए, बट प्लास्टिक जो है वो उसको स्टॉप कर देती है। प्लास्टिक में आप देखते हो कि बहुत सारे जो फिशेस वगैरह है वो उसी में ट्रैप हो जाती है। तो इसलिए ऐसा कहा जा रहा है कि एक बबल कर्टन यहाँ पे बनाना होगा जिससे कि जितनी भी यहाँ पे छोटी बड़ी फिशेस है वो उससे पास हो सके, ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स इन ब्रीफ, छोटे छोटे कॉन्सेप्ट इसको देख लीजिए। जैसे वर्चुअल वाटर, तो वर्चुअल वाटर के बारे में भी हम लोग पढ़े थे कि ये वाटर है, जैसे कि आप देखते हो कि फूड वगैरह का हम लोग जो एग्रीकल्चर सेक्टर में आप जानते हो कि पानी का बहुत ज़्यादा उपयोग होता है, बहुत ज़्यादा, इवन राइस की कल्टीवेशन आप देख सकते हो बहुत ज़्यादा होता है। तो जो हम लोग फूड और नॉन फूड कमोडिटीज़ और सर्विस को यहाँ पे ट्रेड और प्रमोट प्रोडक्शन करते हैं, उसमें जो भी वाटर इन्वॉल्व है उसको हम लोग वर्चुअल वाटर कहते हैं। It means कि आप देखो राइस के प्रोडक्शन में क्या होता है कि इतने पानी खर्च होते हैं जो कि दिखता नहीं है, ठीक है। वर्चुअल कहने का क्या मतलब है कि आप सामने से देख नहीं पा रहे हो, टच नहीं कर पा रहे हो, मतलब कि वो आपको वर्चुअली दिखता है बट आप टच नहीं कर पा रहे हो, उसका कोई ऐसा जो है ये नहीं होता। तो इसमें क्या है कि वर्चुअल वाटर है, यानी कि हम लोग देखते हैं कि हाँ ये राइस है, राइस की कल्टीवेशन हो रही है, but no one is talking about the water जो कि उसमें यूज़ हुआ है बहुत ज़्यादा। तो इसलिए वर्चुअल वाटर की बात की जा रही है। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो कि ऑन एन एवरेज अगर 3000 लीटर्स ऑफ वाटर अगर ज़रूरत होता है कब, तो वन के जी ऑफ राइस को प्रोडक्शन करने में। तो आप समझ सकते हो कि एक के जी राइस के लिए हम लोग 3000 लीटर ऑफ वाटर को वेस्ट कर रहे हैं, तो ये कितना महंगे का सौदा है। तो इसलिए यहाँ पे कहा जा रहा है कि हम लोग वर्चुअल वाटर को यहाँ पे समझने का कोशिश करेंगे और जो इस तरह पानी लॉस हो रहा है उसको हम लोग यहाँ पे मैनेज करेंगे। आ, फिर है right to repair movement. Actually right to repair electronic product है। ये ऐसा कहा जा रहा है कि अब इसके बेसिस पे एक कानून बनाने की ज़रूरत है। ये मूव जो है यहाँ पे जो रूट्स पैक यानी 1950 में ये निकल कर आया था और ये कॉन्सेप्ट जो है बेसिकली ये यूएसए का है। तो अभी ये इतना मच मोर इंपॉर्टेंट नहीं है यूपीएससी प्रीलिम्स के लिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है ज़ीरो लिक्विड डिस्चार्ज। तो अगर हम लोग देखें जो वर्ल्ड वाटर वीक है 2021, तो national mission for clean Ganga है, उनके द्वारा एक सेशन लाया गया है जो कि ज़ीरो लिक्विड डिस्चार्ज सिटीज़ है। ज़ीरो लिक्विड डिस्चार्ज की बात करें तो एक्चुअली ये इंजीनियरिंग अप्रोच है जिसमें कि वाटर ट्रीटमेंट की बात की जा रही है और जहाँ पे सारे वाटर को रिकवर किया जाएगा और कंटामिनेट किया जाएगा, कंटामिनेटेड है, तो इससे क्या होगा कि सॉलिड वेस्ट जो है ये रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है।
तो इस चीज़ को समझिएगा कि ज़ीरो लिक्विड डिस्चार्ज मीन्स यहाँ पे एक ऐसा इंजीनियरिंग अप्रोच है जिससे कि वाटर कोड यहाँ पे ट्रीटमेंट की जाएगी। साथ ही अगर फोकस देखें ज़ीरो लिक्विड डिस्चार्ज का तो ये है कि वाटर वेस्ट वाटर जो इकोनॉमिकली हो रहा है उसको कम करना है। यानी कि पानी आप देखते हो कि बहुत ज़्यादा बर्बाद होती है, चाहे आप घर पे देख लो या फिर कहीं पे भी देख लो, पानी की बर्बादी है उसको कम करना है। साथ ही जो वेस्ट वाटर यहाँ पे है उसको यहाँ पे ट्रीट ट्रीटमेंट करनी है जिससे कि यहाँ पे आ, फिर से उसको रिसाइकिल कर सकें। और मेनली यहाँ पे आप देखो कि एडवांस वाटर वेज है, डिसैलिनाइजेशन यहाँ पे ट्रीटमेंट टेक्नोलॉजीज़ है जो कि यहाँ पे वर्चुअली इसको प्योरीफाई करेगी और रिसाइकिल भी करेंगी। ठीक है, कुछ रिपोर्ट इंडाइसेस है which is very important. यहाँ पे स्लोवास है जो कि है state of the world's land and water resources for food and agriculture, ये रिलीज़ किया जाता है फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा। इसका एम है कि यहाँ पे स्टॉक ऑफ इम्प्लीकेशन यानी कि एग्रीकल्चर और रिकमेंड सॉल्यूशंस यहाँ पे प्रोवाइड करना है for transfer transforming combined role of land and water. उसके बाद है कि Plastic Pollution का इम्पैक्ट जो कि फ्रेश वाटर, एक्वेटिक, टेरेस्ट्रियल और एवियन माइग्रेटरी स्पीसीज में, तो ये रिलीज़ किया गया है सीएमएस के द्वारा, conservation of migratory species, United Nation Environment Programme, जो कि जापान फंडेड जो काउंटर मेजर्स टू है उसी का ये पार्ट है। इसमें देखा गया है कि Plastic Pollution का क्या इम्पैक्ट है लैंड और फ्रेश वाटर माइग्रेटरी स्पीसीज में। आप देखते हो कि कंजर्वेशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज़ है, कुछ स्पीसीज़ ऐसे हैं जो कि आप देखो बर्ड्स वगैरह है तो वो फ्लाई करके आ जाते हैं, कुछ जो है वो चल कर जो है एक राज्य से दूसरे राज्य या एक कंट्री से दूसरे कंट्री में भी आ जाते हैं। तो वैसे स्पीसीज़ का हम लोग ख्याल रखते हैं और वैसे स्पीसीज़ का ख्याल रखने के लिए एक इंटरनेशनल कन्वेंशन है जिसको हम लोग कन्वेंशन ऑफ माइग्रेटरी स्पीसीज़ कहते हैं। ठीक है, इसमें देखा गया कि क्या इम्पैक्ट हो रहा है इस तरीके का जो Plastic Pollution हमारे लैंड में है, तो इससे क्या इम्पैक्ट हो रहा है इन सारे माइग्रेटरी स्पीसीज़ का, तो उसके ऊपर काम किया जा रहा है। साथ ही अगर हम लोग देखें तो मेजर थ्रेट बताया गया है। मेजर थ्रेट क्या है कि प्लास्टिक वेस्ट, जैसे कि आप देखो कि ओशन में प्लास्टिक जो फिशिंग नेट होता है, यानी कि बहुत सारी मछलियाँ पकड़ने के लिए जो नेट वगैरह फेंकते हैं, तो वो बहुत सारे नेट ऐसे होते हैं ना कि खो जाते हैं, वो वापस से जो है रिकवर नहीं हो पाता है फिशरमैन के द्वारा। तो वैसे नेट में बहुत सारी मछलियाँ जो है ऑलरेडी आप देखो मछलियाँ हो गई, पानी में रहने वाले और भी जीव जंतु है जिनकी यहाँ पर उसमें फंस के जान चली जाती है। साथ ही आप देखो इंडाइजेशन ऑफ प्लास्टिक जो है इससे फूड वेब यहाँ पे इम्पैक्ट हो रहा है, तो यहाँ पे प्लास्टिक जो है वो आपका डाइजेस्ट नहीं हो पाएगा, सही तरीके से हो नहीं पाता है, तो उससे भी प्रॉब्लम राइज होती है। माइग्रेटरी बर्ड है, जैसे कि यहाँ पे ब्लैक फेस्ड स्पून बिल है, साथ ही ऑस्प्रे जो है वो यहाँ पे ऑब्जर्व किया गया है कि वो प्लास्टिक नेस्ट बनाते हैं आउट ऑफ प्लास्टिक, तो ये भी एक प्रॉब्लम वाली बात है। साथ ही आप देख सकते हो कि इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात करते हैं, ये एक इन्वायरमेंटल ट्रीटी है यूनाइटेड नेशन की, जो कि उन सारे स्पीसीज़ और उनके हैबिटाट कंजर्वेशन के बारे में एक्शन लेते हैं। इनका ऑब्जेक्टिव है कि यहाँ पे एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करना, जिससे कि जो भी माइग्रेटरी बर्ड्स और उनके रहने का जगह है उसको कंजर्व करें। हम लोग इसके पार्टी है तो येस, और इसके साथ साथ 133 यहाँ पे पार्टीज़ हैं। अदर की क्या है कि यहाँ पे आप देखो सीएमएस के तहत दो इंडेक्स है, अपेंडिक्स है, ठीक है। जैसे आप देखते हो कि स्केड्यूल वगैरह होता है जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है। तो इसी के तहत यहाँ पे अपेंडिक्स टू है। तो पहले अपेंडिक्स में यहाँ पे वैसे स्पेसीज को रखा जाता है जिनकी यहाँ पे पॉपुलेशन ख़त्म होने वाली है, एक्सटिंक्ट है। और सेकंड में है कि वैसे स्पेसीज है जो कि यहाँ पे इंटरनेशनल कॉपरेशन से ये बेनिफिट हुआ है फॉर their conservation, ठीक है, तो इसको ध्यान रखना है। नेक्स्ट है यहाँ पे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा एक रिपोर्ट लाई गई है जो कि है from pollution to solution, a global assessment of marine litter and plastic pollution. Actually यहाँ पे साइंटिफिक बेसिस प्रोवाइड किया जा रहा है एक अर्जेंट यहाँ पे काम करने के लिए, जिससे कि यहाँ पे प्लास्टिक इमिशन को हम लोग कंट्रोल कर सकें। की फाइंडिंग क्या है? की फाइंडिंग है कि इमिशन यहाँ पे जो प्लास्टिक वेस्ट का हो रहा है एक्वेटिक इकोसिस्टम में, उसको यहाँ पे देखना है जो कि ट्रिपल किया जाएगा। ट्रिपल हो सकता है यहाँ पे ट्वेंटी फोर्टी में विदाउट मीनिंगफुल एक्शन। अगर हम लोग यहाँ पे एक्शन नहीं लेते तो प्लास्टिक वेस्ट जिस तरीके से जनरेट हो रहा है उससे यहाँ पे आप समझ सकते हो कि आगे आने वाले दिनों में एक्वेटिक सिस्टम जो है, एक्वेटिक इकोसिस्टम जो है वो इम्पैक्ट होगा। मैरिन लीटर और Plastic Pollution की बात करें, मैरिन लीटर क्या होता है? आप देखो कि ओशन वगैरह में बहुत सारे प्लास्टिक के सामान आपको देखने को मिलेंगे। अगर आप बीचेस वगैरह के किनारे घूमने जाते हो तो प्लास्टिक का बॉटल यूज़ कर रहे हो, या टेंडर कोकोनट पी रहे हो, तो उन सब के जो है प्लास्टिक मटेरियल है वो आप वहीं फेंक चले जाते हो। तो उससे क्या होता है कि वो सारे जो है उड़ के और चले जाके जो है वो ओशन में मिल जाते हैं। और बहुत सारे कचरे को तो ऐसे भी प्लास्टिक ओशन में डंप किया जाता है, तो छोटे छोटे रिवर में भी डंप किया जाता है, जिससे कि वो सब बह के जो है बड़े ओशन में जाके गिर जाते हैं। तो मैरिन लिटर हो गया, Plastic Pollution इसी से है जो कि आज के डेट में एक सीरियस थ्रेट हो चुका है। जितने भी कोस्टल कम्युनिटीज़ हैं, यानी कि जो तटीय तटीय इलाके के पास जो रहते हैं वैसे लोगों के लिए, और जो शिपिंग और पोर्ट ऑपरेशन कर रहे हैं वैसे लोगों के लिए उनकी जीवन में यहाँ पे आप देखो कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ये क्रिएट कर रहा है प्लास्टिक। मेन सोर्सेज जो है मैरिन लीटर और Plastic Pollution का वो लैंड बेस्ड है, यानी कि ज़मीन में जितनी भी प्लास्टिक है उसकी वजह से यहाँ पे प्रॉब्लम हो रही है। प्लास्टिक रिसाइकलिंग रेट्स अगर हम लोग देखें तो टेन परसेंट से भी कम है, यानी कि प्लास्टिक को रिसाइकिल की नहीं किया जा रहा है हमारे देश में। और ये क्योंकि कॉस्ट इफेक्टिव है नहीं तो इस प्रोसेस को इस्तेमाल भी नहीं करना है, लेकिन फिर भी आप देख सकते हो कि प्लास्टिक रिसाइकलिंग रेट्स जो है वो टेन परसेंट से भी कम है। और प्लास्टिक रिलेटेड जो ग्रीन हाउस गैसेस एमिशन है ये काफ़ी सिग्निफिकेंट है, बट सोल्यूशंस जो है वो आज के भी डेट में इमर्जिंग है। तो यहाँ पे हम लोग बात कर रहे हैं यूएनईपी के द्वारा एक रिपोर्ट यहाँ पे पब्लिश की गई है जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसको भी ध्यान रखिएगा, ठीक है। और यहाँ पे हमारी Plastic Pollution कंप्लीट होती है। इसी के साथ हमने बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे डिस्कस किया एंड I hope कि आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ जानने को मिला होगा जो कि आपके प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो। तो इसी तरीके से PT 365 के सारे लेसन हम लोग कंप्लीट करेंगे डेली बेसिस पे। अगर आपको यहाँ पे डेली बेसिस पे PT 365 की लेसन देखनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके इस फैमिली का पार्ट बन जाइए और डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पे इसी टाइम पे देखेंगे लेसन। तो आज के लिए बस इतना ही, कल मिलते हैं, तब तक के लिए thank you.